बात जब देश के कल्चर की आती है तो हम सभी लोग धड़ल्ले से कह देते हैं कि वेस्टर्न कल्चर हमारे देश के कल्चर को बर्बाद कर रहा है। लेकिन ये बात कहाँ तक सही है दोस्तों? हमारे ही देश में, हमारे ही कल्चर में कितनी बड़ी खराबी है। आप bhojpuri industry को उठा करके देख लीजिए। भोजपुरी भाषा की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, bhojpuri industry में जो फूहड़ गाने आ रहे हैं, जो अश्लीलता भरे गाने आ रहे हैं, उनकी बात मैं कर रहा हूँ। bhojpuri industry के द्वारा बनाए गए फिल्मों में जो फूहड़ता परोसी जा रही है उसकी बात मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे ये मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, मैं भोजपुरी भाषा की बात नहीं कर रहा हूँ। भोजपुरी भाषा अपने में लाजवाब है, भोजपुरी भाषा हमारे देश का गौरव है, हमारी भाषा है एक। लेकिन जिस तरह से भोजपुरी गानों में और भोजपुरी फिल्मों में फूहड़ता आजकल परोसी जा रही है वो काफ़ी निंदनीय और काफ़ी सोचने वाली बात है। ये लगातार हमारे देश के कल्चर को बर्बाद कर रहा है। हमारे देश में रहने वाली एक बहुत बड़ी आबादी गांव में अभी भी निवास करती है। यहाँ पे ये भी सोचने वाली बात है कि सिर्फ गांव में ही भोजपुरी भाषा का प्रचलन और भोजपुरी गानों का प्रचलन नहीं है, शहर में भी भोजपुरी गानों को बजाया जाता है, भोजपुरी मूवीज़ को देखा जाता है। और ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि ये आज शुरू हुआ है। भोजपुरी में फूहड़ता स्टार्टिंग से ही भोजपुरी गानों में फूहड़ता परोसी जा रही है। इसका धीरे धीरे डोज देते देते आज ये इतने बड़े पैमाने पे हो गया है कि आज जब कभी भी हमारे जहन में भोजपुरी शब्द आता है, जब कभी भी हम भोजपुरी शब्द सुनते हैं तो हमारे जहन में सीधे सीधे फूहड़ता और अश्लीलता हमारे दिमाग में आती है। आखिर एक मधुर भाषा को फूहड़ता और अश्लीलता में कैसे तब्दील कर दिया गया? इसके पीछे एक बहुत बड़ी साइकोलॉजी काम करती है। भोजपुरी गानों में जो फूहड़ता है का प्रचलन है वो स्टार्टिंग से ही इसमें डाला गया। पहले पहले थोड़ा कम स्तर पे था, वही चीज़ आज धीरे धीरे बढ़ते हुए बहुत बड़े पैमाने पे चल गया हो चुका है। आज भोजपुरी गाने गाने वाला हर कलाकार ये समझता है जब तक वो भोजपुरी गाने में फूहड़ता नहीं डालेगा तब तक वो फेमस नहीं होगा। और इन कलाकारों से अगर आप इनका इंटरव्यू लेते हुए अगर इनसे बात करेंगे कि आप लोग ऐसा क्यों गाते हैं, तो वो सीधे सीधे कहेंगे कि जनता इस ये चीज़ें देखती है इसलिए हम गाते हैं। वो सीधे सीधे ये ब्लेम कर देंगे। और ये बात कुछ हद तक सही भी है, क्योंकि हम देखते हैं कि शादी विवाह में लगातार इस तरह के फूहड़ गाने बजाए जाते हैं, फूहड़ गानों पे डांस किया जाता है, भोजपुरी और अश्लील गाने बजाए जाते हैं। क्यों बजाए जाते हैं? क्योंकि वो अपनी फैमिली से दूर रहते हैं। जब हम बारात जाते हैं किसी दूसरे गांव में या किसी दूसरे शहर में तो वहाँ पे अश्लीलता और फूहड़ता भरे गाने बजाते हैं। लेकिन यही गाना अगर आपको आपकी फैमिली के साथ अगर बैठ करके सुनना हो तो क्या आप सुन पाएंगे? आप ऐसा नहीं करेंगे। तो इसमें सीधे सीधे कलाकारों का ही दोष नहीं है, इसमें सुनने वालों का भी दोष है। अभी इस समय चिंता की सबसे बड़ी बात तो ये है दोस्तों कि जो सिंगर्स हैं भोजपुरी, वो किसी न किसी लड़की का नाम ले करके भोजपुरी गाने में उसको गा रहे हैं। अब यहाँ पर सोच कर देखिए कि जिस लड़की के का नाम लेकर के ये लोग गाना गाते हैं, जिस किसी भी लड़की का नाम लेकर के गाना गाते हैं, उस लड़की को कितनी शर्मिंदगी झेलनी पड़ती होगी, वो लड़की कैसे सर्वाइव करती होगी अपने कॉलेज में, अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार में, किस तरह से जब जब कभी भी ये गाना बजता होगा तो उसे कितनी शर्मिंदगी झेलनी पड़ती होगी। कभी लड़की का नाम लेकर के, कभी जाति का नाम लेकर के गाना बनाना कहाँ तक सही है? एक दौर था जब भोजपुरी को मीठी भाषा का दर्जा दिया जाता था, लोग इसको सुनने के लिए गांव में आते थे, गांव में आकर के भोजपुरी भाषा को सुनते थे और बड़ा प्रेम से कहते थे कि ये बहुत ही मधुर भाषा है। भोजपुरी भाषा को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिलाने के लिए लोगों ने लड़ाइयाँ भी लड़ी हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये है दोस्तों कि भोजपुरी भाषा से फूहड़ता और अश्लीलता कैसे ख़त्म किया जाए। तो इस पर मेरी राय है कि सरकार को ऐसे फूहड़ता और अश्लीलता भरे गानों और फिल्मों पे बैन लगाना चाहिए। आप लोगों की क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। फूहड़ता को और अश्लीलता को भोजपुरी भाषा से कैसे ख़त्म किया जाए, भोजपुरी गानों से, bhojpuri industry से कैसे ख़त्म किया जाए।